जय श्री राम गुरु जी।
जय श्री राम, जय श्री राम, बोल बालाजी महाराज की जय।
गुरु जी, आपने अभी 19 फरवरी को ये वीडियो बनाई कि जैसे हमारा मेहंदीपुर में कैसे हमने अर्जी का, चोले का और भेंट के बारे में कैसे हमने प्रसाद चढ़ाना है, आपने महत्वपूर्ण जानकारी हमारे भक्तों को दी, तो हमारे भक्त बड़े प्रसन्न हैं। और भक्तों ने हमारे से फिर दो तीन क्वेश्चन करे हैं गुरुजी कि जो मैं आपसे करना चाह रही हूँ कि गुरुजी अब samadhi wale baba के बारे में बताएं, वहाँ पर भोग लग रहा है या नहीं लग रहा। और एक अन्य भक्त ने मेरे से कुछ पूछा है कि samadhi wale baba का नाम क्या है। और एक भक्त ने मेरे से फिर पूछा है गुरुजी कि वहाँ पर जलेबी का ही प्रसाद क्यों चढ़ाया जाता है। और जो एक भक्त का अभी क्वेश्चन है आपकी वीडियो के माध्यम के बाद में, आपने अभी किशोरपुरी जी इनके बारे में बताया, तो उनका पूछना है कि किशोरपुरी जी महाराज की समाधि का निर्माण शुरू हो गया है क्या नहीं। तो आप मेरे को विश्वास है कि आप मेरे भक्तों के सभी क्वेश्चनों का जवाब दोगे, तो मैं आशा करती हूँ आप बताएं। जय श्री राम गुरु जी।
जय श्री राम, जय श्री राम। आपने बहुत प्यारा प्रश्न किया है। देखिए, आपने सबसे पहला सवाल किया है कि जो मैंने मेहंदीपुर की जानकारी दी है अर्जी, चोला और भेंट के बारे में, उसकी मैंने वीडियो बनाई है। वो जानकारी कैसे अर्जी लगनी है वो आप वीडियो में देख सकते हैं। वो आपने सवाल किया है कि samadhi wale baba का नाम क्या है। देखिए, मैं आपको एक पिक्चर क्लियर कर देता हूँ। samadhi wale baba के मतलब जो हमारे महंत हैं, सबसे पहले जो महंत हैं वह गणेश पुरी जी महाराज। गणेश पुरी जी महाराज ने ही ये मेहंदीपुर धाम में बहुत सेवा की है। उन्होंने ही यहाँ पर सारे भोग, विधि विधान, हवन सब कुछ चलवाया था। samadhi wale baba की वजह से ये निर्माण हुआ। तो पहले महंत थे जिनका नाम था गणेश पुरी जी महाराज, और उनकी समाधि बनी, समाधि उस समाधि स्थल पर जिसका नाम पड़ गया samadhi wale baba. दूसरा सवाल आपने पूछा कि भाई samadhi wale baba को जलेबी का भोग क्यों लगता है। देखिए, samadhi wale baba के जो महंत हैं गणेश पुरी जी महाराज, उन्हें जलेबी बहुत पसंद थी। और जब किसी चीज़, जो चीज़ जिसे पसंद होती है उसी का ही भोग लग जाता है। तो आप देखेंगे samadhi wale baba को जलेबी पसंद थी, इसलिए वहाँ पे जलेबी का भोग लगाया जाता है। और यहाँ पे आप देखें कि samadhi wale baba में आप मेहंदीपुर में जब बाबा जी के दर्शन कर लेते हैं, सारे कार्यक्रम कर लेते हैं, अंत में samadhi wale baba का दर्शन करना बहुत जरूरी है। बिना दर्शन किए अगर आप वापस चले जाते हैं तो आपकी यात्रा जो है वो सफल नहीं होती। आपको samadhi wale baba के दर्शन करने जरूरी हैं। ये बात ध्यान से समझिए, samadhi wale baba के दर्शन करने जरूरी हैं। वहाँ उनसे कह करके जाना जरूरी है, क्योंकि वही हैं वहाँ के सूत्रधार, वही हैं सब कुछ, वही बाबा के पास सीधा संपर्क साधते हैं, वही हमारी प्रॉब्लम को, हमारी समस्या का समाधान करते हैं। तो आपने वहाँ पर samadhi wale baba के पास इसी प्रकार से दिया लगाना है, और जलेबी का भोग लेना है। जैसे जलेबी का भोग क्या होता है कि जलेबी का भोग लेकर के आप जैसे ही बाबा जी को भोग लगता है सबसे पहले समाधि वाले बाबा को, फिर आप उस भोग को लेकर के अपने ऊपर से सात बार वारते हैं ऐसे, और सात बार वार के उसे पीछे घेर देते हैं। आपने जितनी जलेबी खानी है उतनी जलेबी आप निकाल लेते हैं, उस जलेबी को खा लेते हैं। इस तरीके से आप समाधि वाले बाबा का भोग लगा लेते हैं। अब क्या हुआ कि गणेशपुरी जी महंत के बाद जो गद्दी मिली है वो दूसरे महंत हैं किशोरपुरी जी महाराज। किशोरपुरी जी महाराज को जब ये गद्दी मिली है तो ये गद्दी में अब वो देवलोक हो चुके हैं, आपको पता है। और उनका भी पूरा मतलब बहुत मतलब कोरोना काल में अभी हुए थे, जब बीच में लॉकडाउन लगा हुआ था, तब देवलोक हो गए, बाबा जी के शरण में आ गए, श्री राम दरबार के शरण में आ गए। अब वो उनकी भी समाधि समाधि वाले बाबा के पीछे बिल्कुल जस्ट वहाँ पर उनको समाधि दी गई। उन्होंने अपनी समाधि ग्रहण की वहाँ पे। और ज़मीन में जैसे समाधि में क्या होता है कि वहाँ पे खड्डा खोदा जाता है और वहाँ पर उनको उसी अवस्था में जिसमें समाधि अवस्था में होता है उस अवस्था में उनको बिठाया जाता है। आप देख सकते हैं पिक्चर में। और इसी प्रकार समाधि किशोरपुरी जी महाराज ने समाधि हुई। तो अब अब आपने सवाल किया कि उस समाधि में क्या हुआ। देखिए अभी भोग नहीं लग रहे हैं क्योंकि वहाँ पे समाधि में पत्थर पड़े थे, वो सारे पत्थर हटा दिए गए हैं, हट भी रहे हैं, कुछ काफ़ी हद तक हटा दिए गए हैं। और वहाँ पे अभी किशोरपुरी जी की जो समाधि है उनकी नींव रख दी गई है। ये मैं मेरे पास लेटेस्ट न्यूज आई है, बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज आई है कि उनकी नींव रख दी गई है। मैं आपको ये देखिए इस वीडियो में देख सकते हैं नींव की। और समाधि वाले बाबा में ही अब जो है जल का वितरण होता है, समाधि वाले बाबा में जल का वितरण हो रहा है। अभी फिलहाल तो वहाँ पे समाधि वाले बाबा में जल का वितरण हो रहा है। और ये जल कौन सा होता है भक्तों? ये वो जल होता है जो बाबा जी की छाती से पसीने के रूप में एक कुंडी में इकट्ठा होता है। ये जल जो है ये वितरण किया जाता है। ये जल में जल मिला करके ये भक्तों को ये जल दिया जाता है। और ये जो जल है, ये जल के जो छींटे हैं अपने घर में ले, ले जा सकते हैं लोग, अपने घर में ले जाएं। और कहते हैं कि इससे शरीर के जो पाप हैं, शरीर के जो कष्ट हैं वो दूर हो जाते हैं। तो इसी प्रकार से भक्तों आपने मैंने जो जानकारी देनी चाहिए वो पसंद आई होगी। अब जो तीसरी पीढ़ी है जिसमें नरेशपुरी जी महाराज महंत हैं। नरेशपुरी जी महाराज, आप मैं फोटो दिखा रहा हूँ, देखिए नरेशपुरी जी महाराज की ये फोटो महंत है। ये जो महंत है नरेशपुरी जी महाराज, इन्होंने भी मंदिर के अंदर बहुत तेजी से निर्माण किया है। मैं आपको एक जिधर प्रेतरा सरकार की एंट्री होती थी ना, जहाँ से प्रेतरा सरकार के लिए हम जाते थे, भैरव बाबा के लिए जाते थे वहाँ से, अब वहाँ के ये देखिए आप पूरा निर्माण आप देख सकते हैं। जो अभी मेहंदीपुर नहीं गए उनके लिए मैं ये वीडियो भेज रहा हूँ, आप वहाँ निर्माण देख सकते हैं। इतना फास्ट, इतना तेज़ी से वहाँ पर निर्माण और बदलाव हो रहे हैं। तो ये है वीडियो आपको। और देखिए जब आप मेहंदीपुर जाते हैं, मेहंदीपुर जाने के बाद जब समाधि वाले बाबा के जाते हैं, समाधि वाले बाबा के यहाँ पे आपने देखा होगा, अगर आप पहले मेहंदीपुर गए हैं तो वहाँ पे आपने देखा वहाँ पे हवन हो रहे होते हैं, हवन।
हवन, और वहीं पर हम आत्माओं को छोड़ के आते हैं। किसी को हम कैद करा के आते हैं, किसी को हम वहाँ पे बांध के आते हैं, किसी को कुछ बंधन करा के आते हैं, तो वहाँ पे हम बहुत कार्यक्रम करके आते हैं। जो कार्यक्रम हम वहाँ पे करके आते हैं वही कार्यक्रम से वहाँ पे जो आत्माओं को हवन मिलता है ना, उन हवन में जड़ी बूटियाँ डली होती हैं, और वो जो हवन होता है वहाँ पे, और हवन के जो मंत्र उच्चारण होते हैं, ब्राह्मण बैठ करके कई कई यज्ञ कुंड बनाए हुए हैं वहाँ पे, हर यज्ञ में, हर यज्ञ के अंदर हवन हो रहा होता है, पांच पांच ब्राह्मण बैठ करके वहाँ पे हवन कर रहे होते हैं, और वो जो हवन का जो सुगंधित धुआं, सुगंधित धुआं जो आत्मा को मिलता है, वो आत्माएं मुक्त हो जाती हैं। यही वजह से आत्माएं इतनी मुक्त होती हैं वहाँ पे। मेहंदीपुर धाम के अंदर एक एक आत्मा, जितनी भी आत्माएं आप छोड़ के आते हैं वो सब शुद्ध हो जाती हैं। उस हवन में ये ताकत होती है और वो मुक्ति धाम की ओर चली जाती है। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मेरे किसी जानकारी से किसी भगत को कोई अहित पहुंचता है तो हम उसके लिए जय श्री राम करके माफ़ी मांग सकते हैं, लेकिन हमारी जो जानकारी है विश्वास पुत्र सूत्रों के द्वारा हम जानकारी प्रदान कर करके आपको जानकारी प्रदान करते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगती है? देखिए भक्तों, इस वीडियो का एक ही मकसद है, आप लोग मेहंदीपुर बाबा जी के भगत हैं, आप हमारे परिवार के सदस्य हैं, मैं आपके परिवार का सदस्य हूं, तो हनुमान जी और बालाजी महाराज हम सबके एक हुए। तो एक होने के बाद तो आप मेहंदीपुर जाएं, मेरी ये वीडियो आपको मदद करे, हर एक प्रकार से मदद करे, ये आशा करते हुए आप सभी भक्तों को जय श्री राम। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसमें जय श्री राम जरूर लिखें, क्योंकि जय श्री राम से हमारे समाधि वाले बाबा खुश होते हैं, हमारे हनुमान जी खुश होते हैं। और आप सिर्फ आपसे मांग ही ये रहे हैं कि जय श्री राम करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, वो आपकी मर्जी है, पर जय श्री राम जरूर लिखें। जय श्री राम भक्तों, जय।
होता है जब कोई व्यक्ति ये कहता है ना मेहंदीपुर नहीं जाना, किस चीज को दुख होता है कि वहां से भूत लग जाते है, किस चीज को दुख होता है? हाथ खड़े करो। जो ये आदमी कहता है कि मेहंदीपुर जाने से हमारे भूत चिपक जाते हैं, और वो फिर दुख होता है क्या तुम्हें भी? मुझे तो दुख होता है इस बात का, जब कोई आदमी ये कहे और हमारे बाबा को बदनाम करे, तुम्हें दुख नहीं होता क्या? होता है ना। फिर तुम मेहंदीपुर किस लिए जाते हो और क्यों जाते हो? तुम वहां जाकर के उस दुख का दूरी निवारण नहीं कर सकते, तो मैं अकेला कितना करूंगा भाई? मेरे पास एक सवाल आया कि गुरुजी और कहीं ले जाओ और मेहंदीपुर मत लेके जाओ। मैंने उससे कहा कि भाई क्यों, मेहंदीपुर किस लिए नहीं? बोला जी वहां से ना भूत चिपक जाते हैं, वहां से कोई चीज लेके नहीं आते। और उसने, उसकी घरवाली ने एक पर्स खरीदा था ग्यारह सौ रुपए का, वो वहीं छोड़ के आ गया। मुझे बड़ा अफसोस हुआ जब मुझे ये बात पता लगी। कईयों के घर में ये क्लेश मच जाता है कईयों घर में ये क्लेश मच जाता है कि मेहंदीपुर से साबुन नहीं लेके आनी, क्यों लेके आया तू, क्या हुआ? मैं गारंटी दे सकता हूं वहां से कुछ नहीं होता। जो लोग मेरे साथ गए हैं उनकी गारंटी मैंने दी है, आज तक उनका कुछ बिगड़ा नहीं है।
नहीं
नहीं बिगड़ा ना? तो जब बिगड़ता नहीं है तो क्या मैं अकेला ही इसे करता रहूंगा क्या? तुम लोग साथ नहीं दोगे क्या? तुम लोगों को साथ नहीं देना चाहिए?
देना चाहिए।
देना चाहिए।